नमस्कार दोस्तों, Rpsc exams YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। हमारी यूनिट नंबर सात और आठ कंबाइंड रूप से चल रही थी और उसमें जो टॉपिक था जल संसाधन। जल संसाधन में हम पढ़ रहे थे नदियां, और नदियों को भी हमने तीन भागों में बांटा था। एक तो हिमालय से निकलने वाली नदियां, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां और अंतःस्थलीय जो प्रवाहित होती हैं उन नदियों में। तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो हिमालय से निकलने वाली नदियां थी और उसमें हमने सिंधु नदी तंत्र है वो पढ़ लिया है। आज पढ़ेंगे गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं गंगा नदी तंत्र। गंगा नदी तंत्र में गंगा नदी व उसकी सहायक नदियों के बारे में हम अध्ययन करेंगे। अब सहायक नदियां कौन सी हैं? जैसे यमुना, पुनपुन, सोन, रामगंगा नदी, घाघरा, गंडक, कोसी, गोमती और महानंदा, ये सब किसकी सहायक नदियां हैं? गंगा नदी की। गंगा नदी है वो मुख्य रूप से दो नदियों के मिलने से निर्मित होती है, एक तो भागीरथी और एक अलकनंदा। ये दोनों नदियां जब मिलती हैं तो गंगा नदी का निर्माण होता है। तो ध्यान रखना, गंगा नदी दो नदियों के मिलने से बनती है, भागीरथी और अलकनंदा के। अब बात कर लेते हैं भागीरथी और अलकनंदा जो नदियां हैं उनका उद्गम कहाँ से होता है। इनका उद्गम है, आपको ध्यान रखना है कि भागीरथी नदी का जो उद्गम होता है वो गंगोत्री के निकट गोमुख हिमनद से होता है। कौन सी? दो नदियों के मिलने से होता है, अलकनंदा और भागीरथी। तो ध्यान रखना कि भागीरथी नदी का उद्गम होता है गोमुख हिमनद से और अलकनंदा जो नदी है उसका सतोपंथ हिमनद से। ध्यान रखना, ये दोनों का उद्गम होता है और दोनों मिलती हैं कहाँ? देवप्रयाग में, और यहीं से आगे गंगा नदी कहलाती है। तो क्या रखोगे कि अलकनंदा और भागीरथी नदी का उद्गम कहाँ से होता है, ये बात ध्यान रखोगे, और दोनों का मिलाप होता है देवप्रयाग नामक स्थान पे और यहीं से आगे गंगा नदी कहलाती है। अब भागीरथी नदी का उद्गम हुआ गोमुख हिमनद से और आगे बढ़ती है तो टिहरी एक स्थान है, वहाँ इसमें एक भिलंगाना नदी है वो मिल जाती है और यहीं पर टिहरी नामक स्थान पे आपका जो ऊंचा बांध है, भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध का निर्माण किया गया है। ध्यान रखना कि कोई पूछे किस नदी पे टिहरी बांध का निर्माण किया गया है तो भागीरथी नदी पे।
अलकनंदा नदी कहाँ से निकलती है? बद्रीनाथ के निकट सतोपंथ हिमनद है, वहाँ से निकलती है उत्तराखंड में। आगे बढ़ते हुए देवप्रयाग नामक स्थान पे भागीरथी में मिल जाती है और यहीं से आगे गंगा नदी कहलाती है। तो गंगा नदी का निर्माण दो नदियों के मिलने से होता है, एक तो भागीरथी जो कहाँ से गोमुख हिमनद से निकलती है और एक अलकनंदा जो सतोपंथ हिमनद से निकलती है और मिलती कहाँ है? देवप्रयाग नामक स्थान पे, और यहीं से गंगा नदी के नाम से जानी जाती है। अब गंगा नदी का प्रवाह कहाँ कहाँ होता है? उत्तराखंड के दो शहरों में, ध्यान रखना कि आपसे पूछ सकते हैं कि गंगा नदी के किनारे कौन से शहर विद्यमान है या, या नगर विद्यमान है, तो आपको यही चीज़ें इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना उत्तराखंड के ऋषिकेश और हरिद्वार। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में बहती हुई उत्तर प्रदेश जाती है, वहाँ कानपुर, इलाहाबाद और वाराणसी। फिर ये बिहार में प्रवेश करती है, पटना नगर में बहती हुई पश्चिम बंगाल में जाती है और बांग्लादेश में, फिर पश्चिम बंगाल से बांग्लादेश में पहुँच जाती है। तो ध्यान रखना गंगा नदी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल में जाती हुई बंगा जो बांग्लादेश है वहाँ घुस जाती है। तो बांग्लादेश में ये डेल्टा बनाते हुए फिर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ध्यान रखना कि बांग्लादेश में बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। गंगा नदी का एक जो विखंडित भाग है या भाग है या छिद्रित भाग है, कुछ भी कह लीजिए आप, वो हुगली नदी के नाम से जाना जाता है। और यही हुगली नदी पश्चिम बंगाल में किस डेल्टा का निर्माण करती है? सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती है। तो ध्यान रखना कि पश्चिम बंगाल का सुंदरवन डेल्टा है वो आपके जैवमंडल में भी हमने पढ़ा है, तो उसका निर्माण हुगली नदी के ऊपर हुआ है। नेक्स्ट है बांग्लादेश में इस नदी को किस नाम से जाना जाता है? पद्मा नाम से जाना जाता है। किसको? गंगा नदी को। बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा नाम से जाना जाता है। गंगा व ब्रह्मपुत्र नदी को संयुक्त रूप से बांग्लादेश में मेघना के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? मेघना से। अब आपको कोई पूछे कि गंगा नदी को बांग्लादेश में किसके नाम से? पद्मा के नाम से। और ब्रह्मपुत्र जो नदी है उसको किस नाम से? तो बताना जमुना या जमुना। अब दोनों को संयुक्त रूप से किस नाम से जाना जाता है? तो मेघना के नाम से। नेक्स्ट है दाईं ओर से मिलने वाली नदियां, जो गंगा नदी की जो सहायक नदियां हैं वो दाईं ओर और बाईं ओर से मिलने वाली, तो दाईं ओर से मिलने वाली प्रमुख जो तीन नदियां हैं उनमें हम पढ़ेंगे यमुना, पुनपुन और सोन नदी। तो यमुना नदी का उद्गम कहाँ से होता है कि बंदरपूंछ यमुनोत्री है, उसके निकट बंदरपूंछ की एक पहाड़ी है, वहाँ से इसका उद्गम होता है।
कहाँ से होता है? बंदरपुंछ की पहाड़ियों से उत्तराखंड में। अब इनमें इम्पोर्टेंट यही बातें हैं कि कौन सा शहर किस नदी के किनारे बसा है। बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ध्यान रखना कि कौन सा शहर किस नदी के किनारे बसा है। तो यमुना नदी का प्रवाह कहाँ है? उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा, यूपी। और यूपी में इसके किनारे तीन शहर बसे हैं, मथुरा, आगरा, इलाहाबाद। और फिर ये गंगा नदी में मिल जाती है इलाहाबाद में। ध्यान रखना, यमुना नदी कहाँ कहाँ बहती है? उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा, यूपी। यूपी में तीन शहर बसे हैं, मथुरा, आगरा और इलाहाबाद। और फिर गंगा नदी में मिल जाती है क्योंकि गंगा नदी की ही सहायक नदी है यमुना। नेक्स्ट है सोन नदी। सतपुड़ा पर्वतमाला है कहाँ? एमपी में। और अमरकंटक चोटी से इसका उद्गम होता है। एमपी में अमरकंटक चोटी है, उससे इसका उद्गम होता है सोन नदी का। प्रवाहित कहाँ से होती है? एमपी और छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। पटना में जाके ये बिहार के पटना में जाके गंगा नदी में मिल जाती है। यमुना नदी कहाँ कहाँ बहती है? तो आपको ध्यान रखना है, यमुना नदी बहती है उत्तराखंड, यूपी, हरियाणा और दिल्ली, तीन राज्यों में बहती है। और गंगा नदी कहाँ कहाँ बहती है? तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि पश्चिम बंगाल में भी बहती है, हरियाणा सॉरी यूपी, बिहार, उत्तराखंड, इन सब में कौन बहती है? गंगा नदी। और फिर बांग्लादेश में जाके ये डेल्टा बनाते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। सोन नदी बहती है एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। पटना नगर है वो सोन नदी के किनारे है, तो सोन नदी पटना में बहती हुई किस में बह मिल जाती है? गंगा नदी में। अब जो बाण परियोजना है किस नदी पे निर्मित है? सोन नदी पे। और किस राज्य में? एमपी में, मध्य प्रदेश में। पुनपुन नदी उद्गम है झारखंड और दो ही राज्यों में बहती है, झारखंड और बिहार। पटना में जाके यह किस में मिल जाती है? गंगा नदी में। तो आपको ध्यान रखना कि दाईं ओर से मिलने वाली गंगा की जो सहायक नदियां हैं वो कौन कौन सी हैं? यमुना, सोन और पुनपुन। अब दाईं ओर से और बाईं ओर से भी पूछ सकते हैं कि कौन सी नदी है वो दाईं ओर से मिलती है गंगा नदी में और कौन सी नदी ऐसी है जो बाईं ओर से मिलती है।
बाईं ओर से मिलने वाली नदियों में हम पढ़ेंगे रामगंगा नदी, गोमती का घाघरा, गंडक, कोसी और महानंदा, ये नदियां पढ़ेंगे। तो अब आपको ध्यान रखना है कि कौन सा शहर किस नदी पे है। तो आपको पता है कि रामगंगा नदी जिम कॉर्बेट जो नेशनल पार्क है आपका उत्तराखंड में, उसमें से बहती है और इस नदी पे नैनीताल और मुरादाबाद और बरेली। तो नैनीताल कहाँ है? उत्तराखंड में। मुरादाबाद और बरेली कहाँ है? यूपी में। तो इस रामगंगा नदी के किनारे हैं। ध्यान रखना, ये नगर रामगंगा नदी के किनारे हैं जो गंगा नदी की सहायक नदी है। नेक्स्ट है गोमती। गोमती के किनारे आपका लखनऊ नगर है, यूपी में पड़ता है। वो किस नदी के किनारे है? गोमती। किसकी सहायक है? गंगा नदी की। नेक्स्ट घाघरा नदी। अब ध्यान रखना कि घाघरा नदी की जो सहायक नदियां हैं वो कौन सी हैं? एक तो राप्ती है और एक सरयू। सरयू नदी के किनारे आपका अयोध्या नगर यूपी स्थित है। तो ये क्वेश्चन लगभग बहुत सी एग्जामों में आया कि अयोध्या जो नगर है वो किस नदी के किनारे स्थित है, तो सरयू नदी। और सरयू नदी किसकी सहायक है? घाघरा। और घाघरा किसकी सहायक है? गंगा की। नेक्स्ट है गंडक। गंडक परियोजना कहाँ स्थित है? बिहार में। भारत व नेपाल के मध्य ये परियोजना विवादित है। तो गंडक परियोजना बिहार में निर्मित है और इस गंडक परियोजना के कारण भारत और नेपाल में विवाद है। इसके बाद है कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। किसको? कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। अब आपको बताना है कि हमने पढ़ा था चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओगे कि चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है। अगर आपने विश्व की नदियां पढ़ी हैं तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। कोसी नदी जो कोसी नदी पर जो परियोजना स्थित है वो कोसी परियोजना है और नेपाल राज्य में देश में स्थित है। और भारत व नेपाल में इस परियोजना के लिए विवाद भी है। किस परियोजना के लिए? कोसी परियोजना के लिए। और जो कोसी परियोजना है ध्यान रखना न कि भारत में है, नेपाल में स्थित है। और कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है और ये गंगा नदी की सहायक नदी है बाईं ओर से। लास्ट है महानंदा नदी और किसकी सहायक नदी है? अंतिम सहायक नदी है महानंदा गंगा नदी की। तो आपको ध्यान रखना है कि कितनी सहायक नदियां हैं। दो नदियों से गंगा नदी का निर्माण होता है, अलकनंदा और भागीरथी।
अब इसकी दाईं ओर से सहायक नदियां तीन हैं, यमुना, सोन और पुनपुन। बाईं ओर से रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी और महानंदा, ये सब किसकी सहायक नदियां हैं? गंगा नदी की। गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? पद्मा। और ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना या जमुना के नाम से भी जाना जाता है। और दोनों को जब दोनों मिल जाती हैं तो इन्हें मेघना के रूप में पुकारा जाता है। अब है आपका ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र से पढ़ने से पहले मैं बता दूं कि इन नदियों को मैंने सरल तरीके से आपको समझाया। अगर आप एक दो बार इनको पढ़ेंगे तो कभी भी नहीं भूलेंगे। और चाहे आप छोटे से लेके आईएएस तक के एग्ज़ाम दे लेना, कहीं भी आपको क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी। क्योंकि पिछली बार भी मैंने जितने भी आरएस और आईएएस के भी पेपर में ब्रह्मपुत्र नदी से ही क्वेश्चन पूछा गया था और आरएस में भी पूछा गया था। तो ये बातें आप नदियां अगर ध्यान से पढ़ोगे तो इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा, इनसे बाहर नहीं आएगा। तो ब्रह्मपुत्र नदी है, इसका निर्माण तीन नदियों के मिलने से होता है, एक तो दिहांग और एक दबांग और एक लोहित। ध्यान रखना, ब्रह्मपुत्र नदी का निर्माण तीन नदियों के मिलने से होता है, दिहांग, दबांग और लोहित। अब दिहांग नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तिब्बत के पठारी क्षेत्र में। तिब्बत के पठारी क्षेत्र में किसका उद्गम होता है? दिहांग नदी का। अब सिंधु नदी का आपका कहाँ से उद्गम होता है? ध्यान रखना, कल पढ़ी थी हमने कि तिब्बत के पठारी क्षेत्र में जो राक्षस झील है उससे ही सिंधु नदी का उद्गम हुआ है, और एक हुआ था सतलज नदी का। तो ये बातें आपके माइंड में रिटर्न बेस होनी चाहिए कि भाई आपने पढ़ा है तो पहले की बातें याद आनी चाहिए। तो दिहांग नदी का उद्गम उद्गम कहाँ से होता है? तिब्बत के पठारी क्षेत्र से। और ब्रह्मपुत्र नदी जो यहाँ से ये कहाँ प्रवेश करती है? अरुणाचल राज्य में प्रवेश करती है। कौन? दिहांग नदी। असम के पहाड़ी क्षेत्रों में दबांग व लोहित नदियां आकर इसमें मिलती हैं। जो असम के पहाड़ी क्षेत्रों से दबांग व लोहित नदियां निकलती हैं वो इसमें आके यहाँ मिलती हैं असम में, और यहीं से ये क्या कहलाती है? ब्रह्मपुत्र कहलाती है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है तो ये पूछ सकता है कि ब्रह्मपुत्र नदी का निर्माण किन तीन नदियों के आपस में मिलने से होता है? दबांग, लोहित और दिहांग। यहाँ विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप माजुली स्थित है।
तो आपको ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बार बार आता है कि किस नदी पे विश्व का सबसे बड़ा जो द्वीप है वो माजुली कहाँ स्थित है? ब्रह्मपुत्र नदी पे। नदी द्वीप है, आपने सुना होगा बड़े बड़े महासागर समुद्रों में जो द्वीप है, तो इनके अलावा इस नदी पे भी एक द्वीप है, उसका नाम क्या है? माजुली। तो ध्यान रखना कि माजुली द्वीप किस नदी पे स्थित है? ब्रह्मपुत्र नदी पे। यह असम में बाढ़ लाने हेतु प्रसिद्ध है कौन? ब्रह्मपुत्र नदी। ये बांग्लादेश में गंगा नदी में मिलकर किस नाम से जानी जाती है? मेघना। और बांग्लादेश में जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो अकेली किस नाम से जानी जाती है? जमुना या जमुना के नाम से। लेकिन जब गंगा नदी में मिल जाती है तो मेघना के नाम से जानी जाती है। और अंततः गिरती कहाँ है? बंगाल की खाड़ी में। ब्रह्मपुत्र की जो कुल लंबाई है लगभग 2900 किलोमीटर है। भारत में इसकी लंबाई है 916 किलोमीटर। ब्रह्मपुत्र की एक सहायक नदी है तीस्ता, और उसका उद्गम होता है सिक्किम राज्य से। ध्यान रखना, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी है? तीस्ता। और बहती कहाँ है? सिक्किम से पश्चिम बंगाल में जाती है और पश्चिम बंगाल से बांग्लादेश में जाती है और ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। ब्रह्मपुत्र नदी की एकमात्र सहायक नदी तीस्ता है और तीस्ता कहाँ उद्गम होता है? सिक्किम राज्य से उद्गम होता है। सिक्किम से ये पश्चिम बंगाल में प्रवाहित होते हुए बंगाल, बांग्लादेश, सॉरी, बांग्लादेश देश में जाती है और ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। तीस्ता परियोजना का निर्माण किस राज्य में किया गया? पश्चिम बंगाल राज्य में किया गया है और भारत व बांग्लादेश के मध्य विवादित है। किन दो राज्यों के मध्य विवाद का कारण है तीस्ता परियोजना? भारत व बांग्लादेश के मध्य। तो ये आपकी नदियां थी कौन सी? गंगा नदी तंत्र, सिंधु नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। मैंने इनको बड़े इजी वे में बताया है, अगर आपके समझ में नहीं आया तो मैं कहूँगा इनको एक या दो बार और पढ़िएगा। इजी सी नदियां हैं, पढ़ोगे समझ में आ जाएंगी और एक बार समझ में आ गई तो कभी नहीं भूलोगे। किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हो, मैं लगभग जवाब देने की कोशिश करता हूँ। अगर नहीं दे पाता तो कोई कारण होता है, या तो मैं पढ़ नहीं पाता या टाइम भी नहीं मिलता इतना, तो आप कोई भी हो पूछ लेना चाहिए। अगर मेरे को वहाँ वो नोटिस में आती हैं तो मैं उनका जवाब देने की कोशिश करता हूँ। धन्यवाद।